ओम नमस्कार बंधु, आपका फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल KagazParTotke पर। आज के वीडियो में क्या बताने वाले हैं हम? आज के वीडियो में बताने वाले हैं, यदि कोई दो व्यक्ति मिलकर परेशान कर रहे हैं आपको, तो आप ये उनके लिए उपाय कर सकते हैं ताकि उनके बीच में मनमुटाव हो, लड़ाई हो, झगड़ा हो, ताकि वो आपको परेशान करना बंद करें। ऐसे भी हो सकता है कि उनमें से कोई एक व्यक्ति, उन दोनों व्यक्तियों में से कोई एक व्यक्ति आपका सगा संबंधी है, कोई भी रिश्ता है या दोस्त भी है, और आप उसको वापस पाना चाहते हैं अपने जीवन में, तो भी आप ये उपाय कर सकते हैं। कैसे करेंगे, थोड़ा सा बदलाव आ जाएगा उसमें, तो वो भी हम आपको बताएंगे कि कैसे करना है इस उपाय को। देखिए, सबसे पहले आपको एक नींबू लेना है, उस पर हल्का सा लाल मिर्च का पाउडर लेके इस पर हल्का सा कागज़ पे रगड़ देंगे। अगर नहीं कर सकते हैं तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, कुछ समस्या नहीं है। अगर आप रगड़ दें तो ज़्यादा बेहतर है, अगर नहीं कर पा रहे हैं तो कोई नहीं, कोरे कागज़ पे भी आप ये उपाय कर सकते हैं। साफ सुथरा कागज़ हो, कागज़ कहीं से फटा हुआ नहीं होना चाहिए। और जब उपाय हम शुरू करें इससे पहले हम आपको बता दें, यदि आप अपने ग्रह नक्षत्रों के अनुसार उपाय करें तो निश्चित तौर पे इसमें बेहतरीन लाभ मिलते हैं। इसके लिए क्या करना है, ये टेलीग्राम एप्लीकेशन है, इसको डाउनलोड कर लें आप पहले अपने फ़ोन में। डाउनलोड करने के बाद इसमें हमारा ग्रुप आपको दिखेगा KagazParTotke नाम से। हमारा ग्रुप है, इसमें 2200 के आसपास इसमें मेंबर हैं पहले से ही। इसमें आपको क्या लाभ मिलेगा, देखिए इसमें सबसे पहला लाभ तो ये मिलेगा कि आपको प्राइवेसी मिलेगी, कोई भी व्यक्ति आपका फ़ोन नंबर नहीं देख पाएगा, ग्रुप का मेंबर कोई नहीं देख पाएगा, हमारा ग्रुप है, सिर्फ हम ही देख पाएंगे। दूसरा, आपको इसमें राशिफल देखने को मिलेगा, जिन जिन लोगों को लाभ मिला है हम उनके नाम छुपा के इसमें दिखा देते हैं ताकि प्राइवेसी बनी रहे। काफ़ी लोगों को लाभ मिलता है, तो उसमें जैसे ही आप आएंगे आपको उसमें दिख भी जाएगा। तो इसका लिंक हम इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे देते हैं ताकि आप जुड़ सकें। दूसरा तरीका ये है, डाउनलोड करने के बाद यहाँ पे सर्च में जाएं और सर्च में क्या लिखना है आपको, KagazParTotke, आपको हमारा ग्रुप मिल जाएगा, उसको ज्वाइन कर लीजिएगा। 2200 के आसपास हमारे सब्सक्राइबर हैं। अब बात करते हैं इस उपाय में क्या करना है। देखिए, जैसे कि हमने कहा नींबू नीचे पे लगा के आप इस पर रगड़ते हैं तो ठीक है, वरना कोई दिक्कत की बात नहीं है। फिर इसके बाद अपनी जिस हाथ से आप काम करते हैं उस हाथ की तर्जनी उंगली, यानी ये वाली उंगली आप देख लीजिएगा, इससे आपको सबसे पहले एक कांटे का निशान बना देना है। अब क्या करना है, अब एक तरफ जो पहला व्यक्ति है जिसको आप अगर वापस पाना चाहते हैं तो पहले उसकी तस्वीर बनाएं। अगर किसी को भी वापस नहीं पाना चाहते हैं तो किसी की भी तस्वीर आप बना सकते हैं। जी हाँ, तस्वीर खुद बनानी होगी। कैसे बनानी है, जैसे कि हम हर बार बताते हैं कि दिमाग में उस व्यक्ति का ख्याल लाते हुए, उसके बारे में सोचते हुए, उसके बारे में चिंतन करते हुए कि हाँ यही है वो व्यक्ति, पूरा आराम से 2-3 मिनट लेके उपाय करें और तस्वीर बनाएं। ये बना दिया है आपने, जल्दबाजी नहीं करनी है, बस इस बात का ध्यान रखना है, ठीक है जी। इसके बाद दूसरी तरफ उस व्यक्ति का, दूसरे व्यक्ति का तस्वीर बनानी है। एक की तो बना दी है, अब दूसरे की तस्वीर बनानी है। इसके लिए क्या करना है, दूसरा तस्वीर बनाएं, बस हमारी तरह जल्दबाजी में नहीं बनाना है, आराम से बनाते जाएंगे। औरत है वो तो औरत की तस्वीर बनाए, यानी कि महिला, पुरुष है तो पुरुष की तस्वीर बनाए, बस और कुछ नहीं है। इसके बाद क्या करना है देखिए, अब ध्यान देना है आपको थोड़ा इस पर। फिर से तर्जनी उंगली पे लेना है, ये सिंदूर है, कुमकुम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं आप। अब इसके ऊपर आपको ऐसे बना देना है। अगर आप इस व्यक्ति को वापस पाना चाहते हैं तो इसके ऊपर कोई मीठी चीज़ रख देंगे, गुड़ भी रख सकते हैं, चीनी के कुछ दाने भी रख सकते हैं। अगर नहीं पाना चाहते हैं तो कुछ नहीं रखना है। ऐसे ही इसकी तरफ भी आपको गोला बना देना है। अब इसको इससे मिला देना है कांटे को। अब यहाँ पे लिख देना है आपको 27 6 91, ये 91, 12 27 9, बस इतना लिख देना है। अब आपको क्या करना है, कलम लेनी है जिससे भी आपने तस्वीर बनाई है। अब इनके ऊपर आपको यूं पूरी लकीर मारते जाना है, काटते जाना है, मगर इतनी जल्दबाजी में नहीं करना है। आराम से एक लाइन मारते हुए पूरा ये सोचना है दिमाग में कि इन दोनों के बीच में अब दुश्मनी हो रही है, ये दोनों एक दूसरे से लड़ रहे हैं, आपस में मिलेंगे नहीं कभी, शक्ल भी नहीं देखेंगे, मतलब जो जो आप चाहते हैं। बस ये आपस में किसी के बारे में हानि नहीं सोचना है कि इसको शारीरिक हानि हो, ऐसा कुछ नहीं सोचना। बस इन दोनों के बीच में मनमुटाव है, जो कि तभी संभव होगा जब यदि आपको मिलके परेशान करते हैं सही में तो, और आप यही चाहते हैं कि इनके बीच में हमेशा के लिए मनमुटाव हो, लड़ाई हो, झगड़ा हो, ये अपने दिमाग में सोचना है। कितनी बार ऐसे आपको लकीरें मारनी है, आप ऐसी लकीर भी मार सकते हैं और एक कांटे वाली लकीर भी मार सकते हैं। कितनी मारनी है, लकीरें नहीं गिननी है आपको, लकीरें नहीं गिननी, समय गिनना है। कम से कम 5 से 10 मिनट तक आप ऐसा करें, पूरा दिमाग लगा के, ध्यान लगा के। ये उपाय आप सोमवार या फिर शुक्रवार में से किसी एक दिन करें, शाम को 7 बजे से लेकर रात के 10:30 के बीच में। अगर आपने इसके ऊपर मीठा रखा है तो आप उस मीठे को अलग कर दें बाद में।
उसके बाद ही लकीर मारें। मीठा अलग करने के बाद उस मीठे का क्या करना है वो हम इस वीडियो में बताएंगे। फिर इस कागज़ को जब आप तसल्ली हो गई हो आपको कि 5-10 मिनट हो गए हैं, फिर इस कागज़ को आप बिना फाड़े सिर्फ मोड़ना है, आपको इसको मोड़ना है। इस बात का ध्यान रखना है कि इसमें आपको नाम नहीं लिखना है कहीं पे भी, मोड़ना है और इसको कहीं बाहर किसी भी जगह पर फेंक कर आ सकते हैं। किसी भी जगह में आपको ये ध्यान रखना है, बस वो जगह पर कोई आपको देख ना रहा हो जब आप इसको फेंक रहे हो, बस इस बात, छोटी सी बात का ध्यान रखना है। अब जो मीठी चीज़ है उस मीठी चीज़ को भी आप उसके ऊपर रख कर आ जाएं तो ज़्यादा बेहतर है। जो मीठी चीज़ है उसको आप इसके ऊपर ही रख कर आ जाएं कागज़ के। ना तो इसको जलाना है ना ही फाड़ना है, सिर्फ इसको ऐसे ही रख कर आ जाना है। कहीं पर भी अगर आप कूड़ेदान में भी रखना चाहें तो वहाँ पे भी रख कर आ सकते हैं, सुनसान जगह पे भी रख के आ सकते हैं। तो इस तरीके से आपको बारीकी से ये काम करना है और जैसा हमने बताया है उस बात का ध्यान रखना है और कुछ नहीं करना है। तो यदि इस व्यक्ति को वापस पाना चाहते हैं तो बस मीठे का इस्तेमाल है, बाकी बिल्कुल वैसे ही है। और दूसरा जो हमने बताया था शुरुआत में, अगर आप नींबू पे लाल मिर्च का पाउडर लगा के रगड़ दें थोड़ा थोड़ा तो भी बेहतर है, उसके बिना भी काम बन जाएगा। बस आप वैसा करें तो थोड़ा जल्दी काम बन जाएगा, 19-20 का फर्क आ जाता है। तो ये उपाय आप करें, निश्चित तौर पे लाभ मिलेगा। और यदि आप हमसे जुड़ना चाहते हैं, अपने ग्रह नक्षत्रों के अनुसार उपाय करना चाहते हैं, अपनी कोई व्यक्तिगत समस्या हमें बताना चाहते हैं, तो इसमें देखिएगा टेलीग्राम एप्लीकेशन, इसको डाउनलोड करके आप हमसे जुड़ सकते हैं हमारे ग्रुप में। हमारा एक और चैनल है यूट्यूब में जिसका नाम है कागज़ पर JYOTISH, उसको भी सब्सक्राइब करें, उस पर हम JYOTISH का ज्ञान देते हैं। तो यहाँ तक वीडियो देखा आपने, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करे बिना मत जाइएगा, वीडियो को शेयर करें। धन्यवाद।